आज हम केमिस्ट्री का एक भड़िया प्रयोग करेंगे और बाउंसी बॉल बनाएंगे गोंद और बोरिक पाउडर के साथ इसे बनाने के लिए हमें चाहिए बोरैक्स, कुछ गोंद, पानी और खानी का राग बोरैक्स सोडियम बोरेट है जिसको पानी में मिलाकर बोरिक आसेट बन जाता है तो सबसे पहले बोरैक्स को लेकर हमने पानी में मिलाया और बोरिक आसेट से पैदा होता है बोरेट आयन अपनी गेन में रंग मिलाने के लिए थोड़ा सामने खाने का रंग भी मिला दिया इसके बाद हम गोंद लेंगे गोंद पॉलिविनाइल एसिटेट है जिसकी लंबी-लंबी चेनों को हम पॉलिमर कहते हैं ये चेन एक दूसरे के उपर फिसलती रहती है और इसलिए गोंद एकदम तरल पदार्थ है एक कटोरी में गोंद लेकर अब हम इसमें गीला बोरैक्स मिलाएंगे और जब हम इसमें बोरैक्स मिलाते हैं तो ये बोरेट आयन गोंद की लंबी चेनों को आपस में जोड देता है और फिर ये चेन आपस में एक दूसरे के उपर फिसल नहीं पाती ही और इसके कारण बन जाती है हमारी चिप-चिपी उचलने वाली भड़िया बाउंसी बॉल और ये देखिए इसकी केमिस्ट्री जिसमें दिखता है कि गोंद की लंबी चेन कैसे बोरे टायन के साथ आपस में जोड जाती है और आप एक और भी प्रेयोग कर सकते हैं ये थोड़ी चिप-चिपी है क्योंकि इसमें पानी है और अगर हम ने इसका पानी गरम करके उड़ा दिया तो एक बहुत ही सक्त प्लास्टिक की बॉल बच जाएगी तो मदा लीजे इस केमेस्ट्री का जिसके दोरा आप बांसी बॉल बनाएंगे बिलकुल इन बच्चों की तरह धन्यवाद